हेलो गाइस, जैसा कि आपको थंबनेल में भी दिखाई दे रहा है और हमने पिछली वीडियो में भी अपडेट दी थी कि हमारे देश के अंदर 100 नए सैनिक स्कूल खुल गए हैं और जिनमें से 21 सैनिक स्कूल इसी सेशन में 2022-23 में, यानी इसी सेशन से इन्होंने admission प्रक्रिया शुरू कर दी है। तो आपके लिए ये अपडेट बड़ी खास है, क्योंकि इस अपडेट के अंदर ही हम बताएंगे कि ये जो सैनिक स्कूल हैं, जो 21 सैनिक स्कूल हैं, ये कहां-कहां स्थित हैं, क्या इनकी फॉर्म की जो प्रोसेसिंग है और कौन सी वो लास्ट डेट है जब तक आप अप्लाई कर सकते हैं और इनमें कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, क्या रहेगा इसका admission का प्रोसेस। तो ये सारी की सारी अपडेट आपको इसी वीडियो के अंदर मिल जाएगी, इसलिए वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देख लेना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना, क्योंकि ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए संजीवनी होने वाली है जिन्होंने ऑल इंडिया सैनिक स्कूल का जो एंट्रेंस एग्जाम था वो दिया था। क्योंकि गाइज हम यहां आपको ये बिल्कुल क्लियर बता दें कि जिन विद्यार्थियों ने all India Sainik school entrance exam में भाग लिया था या एग्ज़ाम उन्होंने दिया था, वही बच्चे एलिजिबल हैं इन स्कूलों में admission प्रोसेस के अंदर। बाकी जिन विद्यार्थियों ने all India Sainik school entrance exam नहीं दिया था वो अभी इस admission प्रक्रिया में भाग नहीं ले सकते। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वो विद्यार्थी जिन्होंने ऑल इंडिया सैनिक स्कूल का एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था और उस एग्ज़ाम में उन्होंने क्वालिफाई किया और वो वेटिंग लिस्ट में आए या मेडिकल अनफिट का कोई पॉइंट बना और अब उन्होंने उस पॉइंट को क्लियर कर दिया या एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ लेकिन मेरिट लिस्ट में उनका नाम नहीं आया, तो उन सब के लिए ये गोल्डन चांस है, वो सभी अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि अभी सीटें बड़ी हैं, क्योंकि पहले देश के अंदर सिर्फ 33 स्कूल थे सैनिक स्कूल, जिनमें लगभग 3000 की कैपेसिटी थी और अब ये 21 नए स्कूल आने से विद्यार्थियों की संख्या बढ़ेगी और उन बढ़े हुए संख्या के अंदर जो पीछे लो मेरिट वाले बच्चे आए थे या जो वेटिंग लिस्ट वाले बच्चे थे या जिनका मेडिकल कोई पॉइंट बना था अब उन्होंने क्लियर कर दिया या जिनकी मेरिट लिस्ट में नाम ही नहीं आया था, उन विद्यार्थियों को मौका मिलने वाला है, सुनहरी मौका है। आप टच में रहें, सैनिक स्कूल की वेबसाइट पर जाकर विजिट करते रहें और हम आपको अगली अपडेट इसके अंदर देने वाले हैं कि क्या रहेगी डेट। अब बात आई कि कब अप्लाई करें, कैसे अप्लाई करें और कब तक अप्लाई करें।
जहां तक अब बात है अप्लाई करने की, तो 2 अप्रैल से 7 अप्रैल तक आपकी रजिस्ट्रेशन की डेट है और जैसे ही वो डेट आएगी उस डेट पर भी हम आपके लिए वीडियो के माध्यम से अपडेट लेकर आएंगे। इसलिए आपने अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा लेना, ताकि हमारे चैनल द्वारा जो भी वीडियो प्रोवाइड करवाई जाए, जो भी अपडेट प्रोवाइड करवाई जाए, उसकी कोई भी नोटिफिकेशन आपसे वंचित ना हो। आप उस नोटिफिकेशन से आपको मिले नोटिफिकेशन और आप हो रूबरू उस अपडेट से। तो गाइज सेकंड अप्रैल से 7 अप्रैल तक इसकी रजिस्ट्रेशन की डेट है। और जहां तक बात है कि जो स्कूल चॉइस है, वो स्कूल चॉइस आप 8 अप्रैल तक कर सकते हैं। काउंसलिंग जो होगी आपकी फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग 10 अप्रैल से होगी और अगर सीटें खाली रह जाती हैं फर्स्ट काउंसलिंग में तो अगली ई-काउंसलिंग आपकी सेकंड ई-काउंसलिंग होगी वो 21 अप्रैल से होगी। और आप उसके अंदर मैक्सिमम 10 sainik school भर सकते हैं, यानी चॉइस कर सकते हैं 10 सैनिक स्कूलों की। उन 10 सैनिक स्कूलों में से आपको मिलेगा एक sainik school. तो गाइज आपके लिए ये बहुत ही सुनहरा मौका है। जिन विद्यार्थियों ने दिया था all India Sainik school entrance exam और वो छूट गए थे admission लेने से, तो ये उन सब के लिए नए स्कूल संजीवनी का काम लेकर आए हैं, संजीवनी बनकर आए हैं और उनकी ख्वाहिश को पूरा करेंगे sainik school में पढ़ने का। तो गाइज आपको कैसी लग रही है ये अपडेट? अगर चैनल द्वारा जो अपडेट दी जाती हैं वो आपको अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा करके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। तो thanks for watching the wisdom classes. तो आज की इस फिलहाल अपडेट में इतना ही। जैसे ही कोई नई अपडेट आएगी वो तुरंत आपके लिए मिलती रहेगी। नमस्कार, वंदे मातरम, जय जवान, जय किसान, जय हिंद।